Hey guys, welcome back to another video. और आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं डीबीएमएस, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं symbols that are used in ER model. पिछले वाले वीडियो में हम लोग ने पढ़ा था अबाउट एट्रीब्यूट्स और उसके टाइप्स, एंटिटी और एंटिटी सेट के बारे में हम लोग ने पढ़ा था उसके भी पहले वीडियो में। बट इन सारे टॉपिक्स को, इन सारे कॉन्सेप्ट्स को हम लोग er model में कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसके बारे में आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। उसके क्या-क्या symbols होंगे उनको कलेक्टिवली मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। So let's get started towards our interesting video. Hey guys, welcome back to the screen. और आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं symbols that is used in ER model. So let's get started. So guys, ER model के symbols को पढ़ने से पहले सबसे पहले एक छोटा सा टॉपिक जो कि मेरा रह गया था वो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, that is relationship set. अब ये जो टॉपिक है वो मैंने आप लोगों को er model के डायग्राम में भी बताया था, er model के वीडियो में। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा तो please do check out my channel, वहां पर भी आप लोगों को मिल जाएगा। बट इसको शॉर्ट में आज भी हम लोग एक्सप्लेन करने वाले हैं। एंटिटी, एंटिटी सेट के ऊपर और एट्रीब्यूट्स के ऊपर डिटेल्ड वीडियो आप लोगों को मिल जाएगी मेरे चैनल के ऊपर। रिलेशनशिप सेट को मैं इसी वीडियो में कवर करने वाला हूँ। सबसे पहली जो डेफिनेशन आती है हमारी, a relationship set is a set of relation of same type। मतलब ये जो रिलेशनशिप सेट है ना, अगर आप लोग आ, मैं बताऊं इसको शॉर्ट में, तो ये दो एंटिटीज के बीच में जो रिलेशन है उनको दिखाने के लिए ये एक्चुअल में हेल्प करता है। और ये एक ऐसा सेट ऑफ रिलेशनशिप होता है जो कि सेम टाइप का होता है। नेक्स्ट uh, के ऊपर हम लोग बढ़ते हैं, that is our diagram. और बहुत सिंपल सा डायग्राम यहाँ पर मैंने ले लिया है, ज़्यादा कुछ हार्ड डायग्राम नहीं है। स्टूडेंट मैंने एक एंटिटी लिया है और कोर्स एक एंटिटी लिया है, उनके बीच में जो रिलेशन है वो है एनरोल्ड इन। मतलब स्टूडेंट जो है वो कोर्स में क्या कर रहा है, एनरोल कर रहा है। तो एनरोल इन जो है वो हमारा हो गया यहाँ पर रिलेशनशिप। सो यहाँ पर एक लाइन लिखना चाहूंगा, that is enrolled in is a relationship that exist between entities, that is student and course. तो स्टूडेंट एंड कोर्स के बीच में जो रिलेशनशिप है वो क्या है, एनरोल्ड इन है। So I hope guys relationship set का एक छोटा सा आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आ चुका होगा और I hope आप लोगों को इसके बारे में एक डिटेल वीडियो बनाने की जरूरत नहीं है। अभी हम लोग मूव करेंगे अपने मेन टॉपिक के ऊपर। ओके गाइस, अभी हम लोग बढ़ चुके हैं अपने मेन कॉन्सेप्ट के ऊपर, that is the symbols that are used in ER model. इसके लिए uh, मैं एक डायग्राम यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और उस डायग्राम में आप लोगों को तीन कॉलम दिख रहे होंगे, that is symbol, symbol का नेम और सिंबल का डिस्क्रिप्शन। तो सारी चीजें अभी हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहला जो आता है हमारा एंटिटी आता है। एंटिटी को हम लोग सिंबल uh, क्या करते हैं, रेक्टेंगल से हम लोग उसको रिप्रेजेंट करते हैं और उसका सिंबल का नेम ऑफकोर्स एंटिटी ही है। उसका सिंबल का जो डिस्क्रिप्शन है वो कैसा है, an entity is represented by the rectangle which contains the entity name. मतलब क्या रिप्रेजेंट करा जाता है, जो रेक्टेंगल है उस उससे उसको रिप्रेजेंट करा जाता है एंटिटी को, और वो क्या कंटेन करता है, एंटिटी नेम। मतलब उस रेक्टेंगल के अंदर हम लोग क्या लिखेंगे, जो भी एंटिटी का नाम होगा उसको हम लोग उसके अंदर रिप्रेजेंट करेंगे। बाय the way अगर आप लोगों को एंटिटी नहीं पता तो उसके ऊपर मैं डिटेल में वीडियो बना रखी है, आप लोग आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हो या फिर चैनल के ऊपर भी रीच आउट कर सकते हो। नेक्स्ट जो हमारा सिंबल है वो है एट्रीब्यूट। एट्रीब्यूट को जो है सिंबल नेम उसका एट्रीब्यूट ही है और उसका जो सिंबल है वो क्या है, ओवल है। Each attribute is represent by the oval containing attributes name. मतलब एक एट्रीब्यूट नेम होगा और उसको उसको किस शेप से हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे, ओवल शेप से उसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे। नेक्स्ट के ऊपर चलते हैं, दैट इज की एट्रीब्यूट। अब ये जो की एट्रीब्यूट है वो एट्रीब्यूट का एक टाइप है और इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि एट्रीब्यूट के ऊपर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखी है, उसको भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो मेरे चैनल से, ताकि आप लोगों को ये जो एक एक कॉन्सेप्ट है वो और अच्छे तरीके से डिटेल में समझ में आए। की एट्रीब्यूट मतलब एक ऐसा एट्रीब्यूट होता है जो कि यूनिकली आइडेंटिफाई करता है किसी भी एक एंटिटी को। तो इसको हम लोग किस टाइप से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं ओवल से ही, बट इसका जो नाम लिखते हैं की एट्रीब्यूट का उसको हम लोग अंडरलाइन लिखते हैं। इसका जो सिंबल नेम है वो है की एट्रीब्यूट और an attribute that uniquely identifies a particular element is called as key attribute, जो कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता रखा है। नेक्स्ट हमारा है मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट। मतलब क्या होता है इसका मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट, इसका सिंबल का नेम है। Multi valued attribute are those attribute which can take more than one value from the given entity और एंटिटी सेट। मतलब एक ऐसा एट्रीब्यूट जो कि मल्टीपल वैल्यूज लेता है फ्रॉम द एंटिटी, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट बोलते हैं। इसको और अच्छी तरीके से मैं डिटेल में एक्सप्लेन किया है एट्रीब्यूट्स वाले वीडियो में, तो बार बार इसलिए मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि उस वाले वीडियो को भी देख लेना। और इसका सिंबल क्या है, तो इसको हम लोग सिंबल ड्रॉ करते हैं इसका डबल ओवल या फिर डबल एक्लिप्स आप लोग बोल सकते हो। ओवल भी इसको हम लोग बोलते हैं, एक्लिप्स भी बोलते हैं। तो इस टाइप का हमारा जो सिंबल है उसका रिप्रेजेंटेशन होता है। तो गाइस अभी हम लोग बढ़ते हैं कुछ नेक्स्ट symbols के ऊपर। तो फिफ्थ हमारा सिंबल है दैट इज डिराइव्ड एट्रीब्यूट का सिंबल। इसको जो इसका जो सिंबल है वो है डॉटेड एक्लिप्स। इसका जो नेम है वो है डिराइव्ड एट्रीब्यूट, और derived attribute are the attribute that do not exist in the physical database but their values are derived from the other database present in the database. मतलब ये जो डिराइव्ड एट्रीब्यूट है वो डिराइव करा जाता है फ्रॉम एनी अदर एट्रीब्यूट, तो इस, इसी को हम लोग बोलते हैं डिराइव्ड एट्रीब्यूट। डिटेल में वीडियो आप लोगों को मिल जाएगी चैनल के ऊपर। अभी जो सिक्स्थ हमारा आता है वो है वीक एंटिटी। वीक एंटिटी को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं डबल रेक्टेंगल के थ्रू। और वीक एंटिटी क्या होता है, an entity that can not be uniquely identify by its attribute alone. मतलब ये जो एक एंटिटी होती है, एक ऐसे एंटिटी होती है जो कि यूनिकली आइडेंटिफाई नहीं करी जाती उसके एट्रीब्यूट से, उसको हम लोग वीक एंटिटी बोलते हैं। मतलब इसमें कोई भी ऐसा एट्रीब्यूट नहीं होता जो कि इस पर्टिकुलर एंटिटी को यूनिकली आइडेंटिफाई करे। ओके गाइस, अभी हम लोग बढ़ेंगे टुवर्ड्स our relationship. Relationship हमारे टू टाइप्स के होते हैं, डायरेक्टली मैं आपको बता देता हूँ दोनों एक साथ। यहाँ पर हमारी होती है स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप और एक होती है हमारी वीक रिलेशनशिप। स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप मतलब ये रिलेशनशिप होती है जिसमें दो एंटिटीज होते हैं और एक जो एंटिटी होती है वो दूसरे एंटिटी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होती, और वीक रिलेशनशिप में एक जो एंटिटी होती है वो दूसरे एंटिटी के ऊपर डिपेंडेंट होती है। अब जैसे अगर मैं स्टूडेंट और कोर्स का एग्जांपल लूँ तो स्टूडेंट और कोर्स ये दो अलग अलग एंटिटीज है, बट यहाँ पर अगर मैं कोर्स का एग्जांपल लूँ तो कोर्स जो है वो डिपेंडेंट है स्टूडेंट के ऊपर, क्योंकि अगर कोर्स हमारा एंटिटी है तो स्टूडेंट भी होना ही चाहिए। तो जो कोर्स है वो हमारा डिपेंडेंट है स्टूडेंट के ऊपर, और इसीलिए ये जो इनके बीच में जो रिलेशनशिप होगी वो वीक रिलेशनशिप होगी। बट उसी तरीके से अगर मैं स्टूडेंट का एग्जांपल लूँ तो स्टूडेंट एक ऐसा एंटिटी है जो कि किसी के ऊपर भी डिपेंडेंट नहीं है, तो इससे जो भी रिलेशनशिप होगी वो है स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप। तो ये जो है टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप है। खैर इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं करते क्योंकि er model में हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही रिलेशनशिप दिखानी है। So that's it for today guys. मैंने ये सारे जो सिंबल है वो आप लोग को एक्सप्लेन कर दिए। I hope you like the video. If you like make sure to press the like button और शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ जो कि DBMS को पढ़ना चाहते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching me and peace out.